दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bharat Electronic Limited की तरफ से diploma holders के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग अलग ब्रांच के लिए वैकेंसी है। फ्रेशर्स एलिजिबल रहेंगे, आपकी परमानेंट जॉब रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप Telegram चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Bharat Electronic Limited की तरफ से जारी किया गया है। ये आपकी एक नवरत्न कंपनी है, Ministry Of Defence में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेस है। तो फिलहाल इनकी तरफ से डिप्लोमा और आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी, नंबर ऑफ पोस्टें यहाँ पर आपकी कितनी रहने वाली हैं, आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपसे क्या मांगी गई है और सैलरी यहाँ पर आपको कितनी मिल जाएगी। यहाँ पर आपकी तीन अलग अलग पोस्टों पर वैकेंसी है। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी के लिए, दूसरी वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है टेक्नीशियन के लिए और तीसरी वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर असिस्टेंट के लिए। इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी पोस्ट में आपको बताया है, अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में या फिर Civil इंजीनियरिंग में किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर टोटल दस पोस्टों पर वैकेंसी है और Civil इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर टोटल छः पोस्टों पर वैकेंसी है। बाकी आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपको चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर नब्बे हज़ार रुपये प्रतिमंथ मिल जाएगी और इसके साथ ही यहाँ पर आपको अदर अलाउंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे। और अगली वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है टेक्नीशियन पोस्ट पर। यहाँ पर अगर आप लोगों ने आईटीआई किया है इलेक्ट्रॉनिक, मैकेनिक, फिटर, इलेक्ट्रिकल या फिर ड्रॉफ्टमैन मैकेनिकल में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपको यहाँ पर बताया है candidate must be a citizen of India, यानी यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। बात कर लेते हैं आपकी अपर एज लिमिट के बारे में। तो अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी तीनों पोस्टों के लिए अट्ठाईस साल रखी गई है। एज का कट ऑफ आपका एक आठ दो हज़ार तेईस के हिसाब से लिया जाएगा।
और इसके साथ ही यहाँ पर आप लोगों को एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। जैसे एस सी एस टी को पाँच साल का, ओ बी सी को तीन साल का और P W B D candidate को यहाँ पर एज में दस साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया है रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप जनरल, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो डिप्लोमा में आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क होने चाहिए। अगर आप एससी, एसटी या फिर पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो डिप्लोमा में आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क होने चाहिए। मिनिमम एज यहाँ पर आपकी अट्ठारह साल रखी गई है और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी अट्ठाईस साल रहेगी। और जो लोग भी यहाँ पर इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी पोस्ट पर सिलेक्ट होते हैं, शुरुआत के छः महीने के लिए यहाँ पर आप लोगों को ट्रेनिंग पर रखा जाएगा। उस दौरान स्टाइपेंड आप लोगों को यहाँ पर दस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगा और जैसे ही ट्रेनिंग यहाँ पर आपकी कंप्लीट होगी, यहाँ पर आपको रेगुलर पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट के आधार पर होगा। यहाँ पर आपसे टोटल एक सौ पचास नंबर के एक सौ पचास क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। पार्ट वन में आपसे जनरल एप्टीट्यूड के पचास नंबर के पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे और पार्ट टू में यहाँ पर आपकी जो भी टेक्निकल डिसिप्लिन है, चाहे वो Civil हो या फिर कंप्यूटर साइंस हो, उससे यहाँ पर आप लोगों को सौ नंबर के सौ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आपकी एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। अगर आप जनरल, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस आप लोगों को यहाँ पर दो सौ पचास रुपये प्लस यहाँ पर आप लोगों को अट्ठारह परसेंट जी एस टी देना है। और बाकी की आपकी जो बची कैटेगरी जैसे S C, S T, P W B D और एक्स सर्विसमैन को यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है। बात कर लेते हैं हाउ टू अप्लाई, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रखा गया है। अप्लाई लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से ईजिली अपना फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी पाँच सितंबर रहेगी। तो जिन लोगों ने भी डिप्लोमा किया है Civil या फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थैंक यू, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Civil इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।